जय जिनेट आज हम एक स्वस्तिक के शेप की सिंपल और शिख्र बन जाए ऐसी गहुडी बनाना सिखेंगे आएए सबसे पहले हम चावल को चौरश शेप में फैला लेंगे फिर उसके बाद सेंटर से एक लाइन कीचेंगे उसको क्रोस करते हुए दुसरी लाइन खीचेंगे और एक स्वस्तिक का आकार बनाएंगे चारों और लाइन खीच लें एक डबल स्वस्तिक जैसा बन जाएगा अब बाहर से अंदर की और लाइन खीचेंगे बाहर से कनेक्टेड रहे इस तरह से एक लाइन सीधी और एक लशेप में आएगी तीस्री ओर बी हम इसी तरह से लाइन खीचेंगे और च़ाथी और भी इसी तरह से लाइन खीच देंगे अब जो चौरस शेप है उसको ओवल शेप में कनवर्ट करना है पहले को ओवल शेप बनाएंगे दूसरा ओवल शेप बनाएंगे तीसरा ओवल शेप बनाएंगे और चौथा भी ओवल शेप का बना देंगे अब यहां से हमें simple स्वस्तिक बनाना है दूसरा स्वस्तिक बनाएंगे finishing भी साथ में करते रहेंगे तीसरा स्वस्तिक बनाएंगे और चौथा स्वस्तिक भी बना लेंगे गहुली की नई डिजाइन्स के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद